Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे meaning and definition of organisational behaviour क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर दो वर्ड से बना है, ऑर्गेनाइजेशन प्लस बिहेवियर। तो दोनों वर्ड को समझिए पहले कि क्या होता है। देखिए, ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन मतलब कि कोई एंटिटी, जैसे कि कोई कंपनी, इंस्टीट्यूशन और association. Organisation is an entity such as a company, an institution और एन एसोसिएशन। यानी कि कोई कंपनी, टाटा, बिरला, रिलायंस, ये सब क्या है? ऑर्गेनाइजेशन है। क्लियर। अब यहाँ पे क्या होता है? Comprising one or more people and having a particular purpose. अब ऑर्गेनाइजेशन में टाटा, बिरला, रिलायंस हो गए, तो यहाँ पे क्या है, बहुत सारे पीपल एक साथ मिलकर काम कर रहे होते हैं और उनका एक पर्टिकुलर पर्पज होता है कि उनको क्या काम करना है। सारे लोगों को अलग अलग नहीं होता, मतलब ग्रुप में डिवाइड होते हैं और हर ग्रुप का कोई ना कोई टास्क अचीव होता है। और ओवरऑल देखें तो सभी लोगों का कोई एक पर्पज होता है, उसको अचीव करने के लिए वो एक साथ मिलकर काम कर रहे होते हैं ऑर्गेनाइजेशन में। तो ये जो वर्ड है ऑर्गेनाइजेशन, ये ग्रीक वर्ड ऑर्गेनन से डिराइव हुआ है। और ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या हुआ? Aggregation of human being created for attainment of certain goal. यानी कि जब आप ह्यूमन बीइंग्स का एक क्लस्टर तैयार करते हो किसी पर्टिकुलर गोल को अचीव करने के लिए, सर्टेन गोल्स को अचीव करने के लिए, अटेन करने के लिए, तो उसी को हम ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। अब टाटा में बहुत सारे लोगों को रिक्रूट किया जाता है, उसके बाद जो है उनको काम करवाया जाता है, जिससे कि टाटा का जो पर्टिकुलर जो उनका बिजनेस है उसको, उसके गोल को अचीव किया जा सके। टाटा मोटर्स में जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे होंगे, टाटा मोटर्स यानी डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन कार्स को मैन्युफैक्चरिंग के लिए वो लोग अपना टाइम दे रहे होंगे, अपना काम कर रहे होते हैं। तो एग्रीगेशन ऑफ ह्यूमन बीइंग यानी जब आप कोई ह्यूमन बीइंग का क्लस्टर तैयार करते हो, ग्रुप तैयार करते हो किसी पर्टिकुलर गोल्स को अचीव करने के लिए, तो वही चीज़ ऑर्गेनाइजेशन कहलाती है। ऑर्गेनाइजेशन मिलके काम करना। क्लियर। वहीं पे दूसरा वर्ड है बिहेवियर। बिहेवियर का मतलब क्या होता है कि आप किस तरीके से बिहेव करते हो, क्या बोलते हो, क्या करते हो, ये सारी चीज़ें आपका बिहेवियर होता है। The way a person और थिंग्स एक्ट और रिएक्ट, यानी कि अचानक से कोई प्रॉब्लम आ गई तो अब आप उसमें जो है डिमोटिवेट हो जाते हो कि मोटिवेट होते हो, उसको हैंडल करने के लिए आगे आते हो या फिर उससे डर के भागते हो, ये आपका बिहेवियर शो करता है। What a person says और डज, यानी कि कोई गलती हो गई छोटे बच्चे से और आप जो है उस पर तुरंत गुस्सा कर देते हो, तो ये एंग्री, ये क्या है आपका बिहेवियर है कि यार वो तो छोटी छोटी बात पे गुस्सा कर देता है, तो ये एंग्रीनेस या स्माइल, यानी कि आप कोई बड़ी सी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए फिर भी आप स्माइल करके सॉफ्टली सॉफ्टली स्पोकन होते हो और प्यार से आप जो है काम को ख़त्म करते हो, तो ये भी आपका बिहेवियर है कि आप काइंड हार्टेड हो या फिर आप एंग्री नेचर के हो, तो ये बिहेवियर है कि किसी भी सिचुएशन में आप किस तरीके से बिहेव करते हो, क्या बोलते हो, ये आपका बिहेवियर शो करता है। The person और थिंग्स एक्ट और रिएक्ट, या फिर what a person says और डज that shows हर या his behaviour. यानी कि कुछ लोग आप देखते होंगे, कुछ लोग मोटिवेशन के मोटिवेटर होते हैं, यानी कि आप उनको देखेंगे हमेशा वो आपको, आप डिप्रेस होंगे तो आपको मोटिवेट करते रहेंगे। कुछ लोग कोऑपरेटिव होते हैं तो कुछ लोग कोऑपरेटिव नहीं होते हैं। कुछ लोगों के अंदर जेलसी होती है, कुछ लोगों के अंदर नहीं होती है। कुछ लोग इनिशिएटर होते हैं, यानी कि कोई भी काम आया, कोई नया टास्क आया तो वो पहले आगे, सबसे पहले आके खड़े हो जाएंगे, यस सर या यस मैम, ये काम हम पहले करेंगे।
तो इनिशिएटर होते हैं, कुछ लोग इनोवेटर होते हैं, कोई नई नई चीज़ें डेवलप करना उनको पसंद होता है, वहीं कुछ लोग सपोर्टिव होते हैं। तो अलग अलग बिहेवियर होता है अलग अलग पर्सन का और अलग अलग सिचुएशन में होता है। गुस्सा हमेशा नहीं आता, लेकिन कोई छोटी सी बात होगी तो गुस्सा आ गया, वहीं पर छोटी सी बात पर किसी को गुस्सा नहीं आएगा, किसी को गुस्सा बहुत ज़्यादा आ जाता है। तो बिहेवियर है सबका अलग अलग होता है। तो किसी भी चीज़ को, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, किसी भी चीज़ को अगर आप सही तरीके से यूज़ करना चाहते हैं तो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए। तो अगर आपको ऑर्गेनाइजेशन के गोल को इफेक्टिवली और एफिशिएंटली अचीव करना है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के गोल को इफेक्टिवली और एफिशिएंटली अचीव करना है, तो आपको आपके ह्यूमन के बिहेवियर के बारे में पता होना चाहिए। तो यही जो स्टडी होती है कि ह्यूमन बिहेवियर क्या है, कैसे एक इंडिविजुअल और ग्रुप में ह्यूमन जो है एक्ट करता है, बिहेव करता है किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, और ऑर्गेनाइजेशन के कल्चर का और ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर का क्या इंपैक्ट पड़ता है ह्यूमन के बिहेवियर पे, इसकी स्टडी को ही क्या कहा जाता है, Organisational Behaviour कहा जाता है। फिर से समझिएगा, ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर का, ऑर्गेनाइजेशन के कल्चर का इंडिविजुअल और ग्रुप पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, उनके बिहेवियर में क्या चेंज होता है, और इंडिविजुअल और बिहेवियर कैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बिहेव करता है, इसकी स्टडी को ही क्या कहते हैं, Organisational Behaviour कहते हैं। क्लियर? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं OB is a systematic study of the action and attitude the people exhibit within organisation, यानी कि किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई भी पीपल कैसे एक्ट करता है और क्या एटीट्यूड शो करता है, कैसा बिहेव करता है, उसकी स्टडी को ही कहा जाता है Organisational Behaviour. क्यों? क्योंकि देखिए, अगर आपको अपने स्टडी नहीं करेंगे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो पीपल हैं, उनके बिहेवियर के बारे में, उनके एक्शन के बारे में स्टडी नहीं करेंगे, तो आप उनका इफेक्टिव यूज़ नहीं कर सकेंगे, आप उनका इफेक्टिव यूज़ नहीं कर सकेंगे। अचानक से कोई प्रॉब्लम आ गई तो अब आपको वहाँ पे कौन से एम्प्लॉय को आगे लेके आना है आपको पता ही नहीं होगा, आप गलत एम्प्लॉय को भी ला सकते हो। ऐसा किसी पता चला कि उसके अंदर इनिशिएशन की जो है कैपेबिलिटी नहीं है, तो आप जो है उसको सामने लाएंगे तो आपका बेनिफिट वहाँ पे नहीं होगा। तो आपको आपके एम्प्लॉय के बारे में, बिहेवियर के बारे में पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर होता है, यहाँ पे हम तीन लेवल पे स्टडी करते हैं ह्यूमन बिहेवियर को। It studies human behaviour at individual level, group level और ऑर्गेनाइजेशन लेवल। यानी कि अब आपको single person as a single person आपके बारे में पढ़ा जाएगा, और आप ग्रुप में कैसे काम करते हो, कैसे बिहेव करते हो, उसमें के बारे में भी जाना जाएगा, और एज ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे आप कैसे काम करते हो उसके बारे में भी आपके बारे में ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी की जाएगी। इंडिविजुअल, ग्रुप और ऑर्गेनाइजेशन तीनों लेवल पे आपके बिहेवियर के बारे में पढ़ा जाता है, स्टडी की जाती है, और इसका जो है यूज़ किया जाता है। ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में ह्यूमन बिहेवियर के बारे में आपने पढ़ लिया तो इसका यूज़ किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करने के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के इफेक्टिवनेस को बढ़ाने के लिए। तो स्टेफन पी रॉबिन्स आपने सुना होगा, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर के ऑथर हैं, तीनों ने डिफाइन किया है ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को कि OB is a field of study, OB is a field of study that investigate the impact of individual, group and structure on behavior within organization for the purpose of applying such knowledge towards improving organizational effectiveness। ये पूरा एक पैराग्राफ है, इसको हमने पॉइंट में किया है। तो यहाँ पे आपको समझाने के लिए कि ओबी क्या है, फील्ड ऑफ स्टडी, यानी कि एक स्टडी होती है। ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर क्या है, एक स्टडी है, किसके बारे में, इंडिविजुअल, ग्रुप और स्ट्रक्चर के बिहेवियर के बारे में और ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर और ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर का क्या इंपैक्ट पड़ता है इंडिविजुअल और ग्रुप के बिहेवियर में ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उसकी स्टडी करते हैं। और जो नॉलेज आती है for the purpose of applying such knowledge, जो नॉलेज आती है उसको यूज़ करना ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिव को, इफेक्टिवनेस को इम्प्रूव करने के लिए, वही चीज़ ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर कहलाता है। क्लियर? तो अगर हम इसको समराइज करें तो it is concerned with understanding predicting human behaviour. Organisational behaviour किससे कंसर्न करता है? इसमें हम अंडरस्टैंड करते हैं कि ह्यूमन का बिहेवियर क्या है, उसको प्रिडिक्ट भी करते हैं। जब आपको बारे में, किसी के बारे में पता होगा कि ये बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, अगर आपको पता है तो आगे चल के आप गलती करने से बचेंगे, क्योंकि आपको पता है कि गलती करेंगे तो गुस्सा आ जाएगा। तो प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं आप ह्यूमन बिहेवियर का, ये आगे चल के कैसा बिहेव करेगा, ठीक है। And influencing human behaviour in organisational setting, और आपको पता है कि कोई एम्प्लॉय है वो बहुत जल्दी डिमोटिवेट हो जाता है, तो आप उसको इंप्रूव करेंगे, इन्फ्लुएंस करेंगे कि वो डिमोटिवेट ना हो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है। टू इंप्रूव ऑर्गेनाइजेशन इफेक्टिवनेस। ये सब काम क्यों कर रहे हैं कि आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं ह्यूमन बिहेवियर को, प्रेडिक्ट कर रहे हैं और इन्फ्लुएंस भी कर रहे हैं ताकि ऑर्गेनाइजेशन इफेक्टिवनेस इंप्रूव हो। क्लियर? तो organisational behaviour applies knowledge gained about individual groups and effect of organization structure and culture on behavior for making organizational work more effectively। यानी कि यहाँ पे जो भी ह्यूमन बिहेवियर के बारे में स्टडी करके जो नॉलेज निकलती है और ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर और ऑर्गेनाइजेशन कल्चर का क्या इंपैक्ट होता है बिहेवियर पे, इसके जो भी नॉलेज आती है उसका हम ऑर्गेनाइजेशन वर्क को ज़्यादा इफेक्टिवली काम करने के लिए अप्लाई करते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर क्या हो गया? Study of human behaviour. Wish you all the best, keep watching.